सो हेलो गाइस, कैसे आप सब Nytrozen. तो मेरे कुछ पिछले कुछ वीडियोस पे मेरे को कुछ कमेंट देखने को मिले थे कि भाई हमें BGMI के अंदर या फिर PUBG के अंदर जो भी जितने भी सेटिंग्स है उनके ऊपर हमें इन्फॉर्मेशन दो, उसके बारे में बताओ कि कौन सा सेटिंग किस काम के लिए है। सो मैंने सोचा चलो इसके ऊपर ही वीडियो बनाते हैं। और पर एक चीज़, ये जो सेटिंग्स वाले जो भी है ना, वो जितने भी सारे सेटिंग्स है वो एक वीडियो के अंदर कवर नहीं किया जा सकता। तो इसके लिए मैंने सोचा कि एक सीरीज़ बना देता हूँ, मतलब part one, part two, part two, part three करके ऐसे करके। सो चलो आज का ये वाला वीडियो पार्ट वन है, इसके बाद पार्ट टू भी आएगा और पार्ट थ्री भी आएगा, जितने जब तक ख़त्म नहीं होता तब तक आते रहेंगे। सो, आज के इस वाले वीडियो पे मैं जो बेसिक वाले सेटिंग्स है वो जितना मैं हो सके मैं उतना बताने की कोशिश करूँगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी अगर मैं सबको एक ही वीडियो में कवर करूँगा। सो, ये हाइड्रो का अकाउंट है, मेरा अकाउंट पे थोड़ा लोचा चल रहा है, मैंने उसको आईओएस पे ट्रांसफ़र कर लिया इसलिए नहीं हो रहा। तो हाइड्रो का अकाउंट मैंने लिया है तो उसके उससे <laughs> मैं वीडियो बना रहा हूँ। So without wasting any more time let's get in the video. So सबसे पहले हम सेटिंग ओपन करने के बाद जो हमें सबसे पहला वाला ऑप्शन आता है बेसिक के अंदर वो है Aim Assist वाला, ये वाला आप देख सकते हो। मैंने टच जो टच शो उसको भी एनेबल करके रखा है। तो Aim Assist किस काम के लिए है? Aim Assist बस इतना समझ लो कि Aim Assist आपको अगर आप दूर किसी बंदे पे स्प्रे कर रहे हो तो उस पर आप जितने भी बुलेट मार रहे हो ना, वो ज़्यादातर कनेक्ट होने मतलब होने में मदद करता है Aim Assist. अगर आपका Aim Assist ऑन रहेगा तो आपका एक्यूरेसी अगर ज़्यादा अच्छा भी नहीं है, आप स्प्रे कर रहे हो पर <laughs> मतलब गोलियाँ थोड़ी थोड़ा सा आसपास से भी जा रहा है फिर भी वो कनेक्ट हो जाएंगे Aim Assist के बदौलत, क्योंकि Aim Assist आपको हेल्प करता है आपका जो एम है ना उसको एम एक्यूरेसी है उसको और भी थोड़ा इंप्रूव करने के लिए। तो वही इतना समझ लो कि अगर आपका Aim Assist ऑन है तो आप दूर दूर बंदों पे स्प्रे अच्छे से ज़्यादा कर पाओगे। तो आप I hope कि आप समझ गए होंगे Aim Assist का काम क्या है, इतना ही है Aim Assist का काम। तो सेकंड जो एक और एक ऑप्शन हमें देखने को मिलता है सेटिंग के अंदर वो है Blocked Sight Warning. ये वाला जो ऑप्शन मैं दिखा रहा हूँ, देखो ये ये किस काम के लिए, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा, मैं दिखा देता हूँ ये किस काम के लिए है। तो इसके लिए मेरे को किसी दीवार के पास जाना होगा, जैसे कि इधर देखो मैं इधर खड़ा होता हूँ तो देखो डिस्प्ले के बीच में एक वार्निंग आ रहा है ना, रेड कलर का एक सर्कल जैसा आ रहा है, आप देख सकते हो। इसे अगर आप उसको एनेबल करके रखोगे तो ये वाला जो वार्निंग साइन है ना ये दिखाएगा। ये क्यों दिखाता है कि ये आपको बताता है कि आप इधर से फायर नहीं कर सकते, इधर इधर से आप एम करके फायर नहीं कर सकते। बस आपको वार्निंग देता है कि ये जो रेड वाला सर्कल आता है ना, ये आपको वार्निंग देता है कि ये इस साइड से इधर से अगर आप फायर करोगे तो फायर होगा नहीं, फायर होगा पर आपका जो टारगेट है उस पर नहीं लगेगा। सो, इसका काम इतना ही है। इसके बाद नेक्स्ट वाला जो सेटिंग है वो है भाई Shotgun Firing Mode. ये वाला तीसरा जो ऑप्शन है Shotgun Firing Mode, आप देख सकते हो। इसको आप टैप पे भी रख सकते हो और रिलीज पे रख सकते हो। तो बेसिकली ये टैप पे रहता है सभी का। तो मैं दिखाता हूँ टैप का मतलब क्या है। टैप पे रहने का मतलब है कि आप जैसे ही फायर बटन पे टैप करोगे एक बार सिंगल टाइम, ये फायर हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हो मेरा फिंगर जो टच शो हो रहा है ना, उस पर आप फोकस करो। मैं एक बार अगर फायर करूँगा तो टैप करूँगा तो फायर हो जाएगा। पर अगर मैं इसको रिलीज़ पे रखता हूँ ना, तो जब मैं जब तक फायर बटन से उंगली नहीं हटाऊँगा तब तक ये फायर नहीं होगा। मैं फायर बटन पे टैप करके होल्ड करके रखना होगा और जब तक मैं उंगली नहीं हटाऊंगा फायर बटन से तब तक ये फायर नहीं होगा, गोली मतलब निकलेगा नहीं। तो ये बस आपको फायर बटन पे टैप करके होल्ड करना है। इसके बाद जैसे ही आप होल्ड छोड़ोगे ना, जैसे ही आप उंगली उठाओगे वैसे ही फायर होगा। तो रिलीज़ का मतलब ये होता है।
तो इसके बाद और एक जो सेटिंग का ऑप्शन है वो है भाई, अभी हमने देखा शॉटगन, शॉटगन के लिए अभी ये देखो bolt action rifle and crossbow के लिए फायरिंग मोड है, सेम टू सेम जैसे शॉटगन का था सेम टू सेम। ये भी टैप पे जा सकता है या फिर रिलीज पे। मैं दिखाता हूँ टैप का क्या होता है। जैसे मैं कार यूज़ कर रहा हूँ, देखो सिंगल टैप कर रहा हूँ फायर हो रहा है, ठीक है। जैसे कि मैं सिंगल टैप कर रहा हूँ, देख रहे हो आप फायर हो रहा है। अभी अगर मैं इसको रिलीज़ पे ले जाऊँगा ना, ये रिलीज़ पे ले गया, अभी देखना टैप करने से नहीं, जैसे ही मैं इस पर टच करूँगा ना होल्ड करना होगा, और जैसे ही मैं टैप करूँगा ऑटोमेटिकली मेरा स्कोप ऑन हो जाएगा। आप देख सकते हो मैं जैसे टैप कर रहा हूँ ऑटोमेटिकली स्कोप ऑन हो रहा है। और ये होल्ड करके भी आप कर सकते हो सेम टू सेम। देखो मैंने फायर बटन पर टैप किया, होल्ड कर रहा हूँ, और इसके बाद जब मैं उंगली उठा रहा हूँ फायर बटन से तब भी मेरा फायर हो रहा है। बस इतना ही। रिलीज़ का मतलब उतना ही है कि आपको फायर बटन पर टैप करना है, होल्ड करना है, और जैसे ही आप होल्ड छोड़ोगे वैसे ही आपका फायर हो जाएगा। आप नोटिस कर सकते हो। तो नेक्स्ट जो ऑप्शन है ये नया ऐड हुआ है 1.6 update के बाद, ये वाला देख सकते हो हेडशॉट साउंड इफेक्ट। ये बेसिकली कुछ नहीं करता, आपका गेमिंग पे कुछ इंप्रूव नहीं होगा, बस ये आपका जो आप अगर आप हेडशॉट मारोगे तो वो उसका जो साउंड है ना हेडशॉट का साउंड, उसको थोड़ा और ज़्यादा एनहांस कर देता है, थोड़ा बूस्टअप कर देता है, बस इतना ही करता है। अगर आप इसको एनेबल करके रखोगे तो हेडशॉट अगर आप किसी को मारते हो तो थोड़ा साउंड थोड़ा सा चेंज आएगा पहले से, और थोड़ा बूस्ट होके आता है, जो हेडशॉट का साउंड है वो थोड़ा बूस्ट होके आता है, बस इतना ही करता है। गेम प्ले पे कोई इंप्रूवमेंट नहीं होता, बस साउंड थोड़ा साउंड इफेक्ट थोड़ा सा इंप्रूव होता है। तो इसके बाद नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है वो है कैमरा रोटेशन वाइल एडीएस। तो इसका मतलब क्या है मैं समझाता हूँ। जैसे आप देख सकते हो इसको मैंने एनेबल कर दिया है, एनेबल करके रखा है। तो इसके मदद से क्या होता है कि आप स्कोप, जब आप स्कोप ऑन करोगे ना तो स्कोप पे ही टैप करके स्कोप ऑन करके होल्ड करो, करोगे, और इसके बाद अगर आप ड्रग करोगे ऐसे ऐसे करके, जैसे मैं फिंगर से दिखा रहा हूँ, तो आप स्कोप को ऑन करके स्कोप से ही आप एम ट्रांसफर कर पाओगे। जैसे आप देख सकते हो मैंने उंगली उठाई ही नहीं है, मैंने स्कोप ऑन किया, टैप किया, स्कोप ऑन किया, होल्ड किया, इसके बाद इसको ड्रैग करके मैं इसको ऐसे ऐसे कर सकता हूँ। पर अगर मैं इसको डिसेबल कर दूंगा तो आप देख सकते हो स्कोप ऑन करने के बाद मैं ऐसे ऐसे करके कैमरा का जो रोटेशन है उसको मैं चेंज नहीं कर सकता, एम ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। तो ये बस जो थंब प्लेयर है उनके लिए थोड़ा ईजी हो जाएगा अगर ये एनेबल रहेगा तो। वो लोग कैमरा मतलब स्कोप ऑन करके स्कोप से ही वो एम ट्रांसफ़र कर पाएंगे, होल्ड करके ड्रैग करके। तो इसके बाद सेटिंग के अंदर हमें जो नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलता है वो है स्कोप मोड। इस पर तीन ऑप्शन है, टैप, होल्ड और मिक्स्ड। बेसिकली ये टैप पे रहता है, पर मैं होल्ड प्रेफर करता हूँ ज़्यादातर। तो मैं दिखाता हूँ टैप से क्या होता है। जैसे आप टैप पे रखोगे ना तो सिंगल टैप से आपका स्कोप ओपन हो जाएगा और, और एक सिंगल टैप से आपका स्कोप बंद हो जाएगा। पर आप इसको अगर होल्ड पे रखोगे तो सिंगल टैप से स्कोप ओपन नहीं होगा, टैप करके आपको होल्ड करना होगा स्कोप पे, तब जब तक आप होल्ड करके रखोगे तब तक आपका स्कोप ओपन रहेगा, और जब जैसे ही आप उंगली उठा लोगे स्कोप से आपका स्कोप बंद हो जाएगा वही। और मिक्स्ड वाला क्या है, मिक्स्ड वाला कुछ भी नहीं है, बस टैप एंड होल्ड दोनों का मिक्सचर है मिक्स वाला, आप समझ गए होंगे I hope. Tap से भी होगा और होल्ड करके रखोगे तब भी होगा, अगर आप मिक्स वाले ऑप्शन पे आप चूज़ करके मतलब सेट करके रखते हो। पर मैं होल्ड ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, उससे रिफ्लेक्शन फास्ट होता है। तो इसके बाद सेटिंग के अंदर हमें जो नेक्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है वो है कैंटेड साइड का, ठीक है, कैंटेड साइड बटन। तो इसको आप टैप टू यूज़ भी रख सकते हो या फिर टैप टू स्विच। तो टैप टू यूज़ पे क्या होता है, जैसे आप टैप करोगे तो यूज़ हो जाएगा आपका कैंटेड साइड, जब तक आप होल्ड करके रखोगे तब तक आप यूज़ कर पाओगे। और अगर आप इसको टैप टू स्विच कर दोगे तो हमारा जो कैंटेड साइड का जो स्कोप होता है, साइड होता है, तो उस पर आप जैसे ही टैप करोगे तो आपका स्विच हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हो आप मेन स्कोप से कैंटेड साइड पे जा सकते हो या फिर कैंटेड साइड से मेन स्कोप पे स्कोप पे जा सकते हो टैप करके। तो इसका बस इतना ही फंडा है।
इसके बाद सेटिंग का नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन हमें देखने को मिलता है वो है भाई डिस्प्ले का left side fire button option, ठीक है। तो इधर तीन ऑप्शन आपको मिल, देखने को मिलता है, ऑलवेज ऑन, स्कोप ऑन और क्लोज। तो बेसिकली सबका ऑलवेज ऑन पे रहता है और, और दो भी ऑप्शन है, स्कोप ऑन और क्लोज। तो ऑलवेज ऑन पे होता क्या है, जो आपका लेफ्ट साइड वाला जो फायर बटन है ना वो हमेशा आपके डिस्प्ले पे अवेलेबल रहेगा, हमेशा हमेशा रहेगा, आप कभी भी इसको यूज़ कर पाओगे। जैसे आप देख सकते हो मैं आपको दिखा रहा हूँ, और जैसे मैंने अभी इसको ऑलवेज ऑन पे रखा हुआ है, देख सकते हो आप ऑलवेज ऑन पे रखा हुआ है और ये हमेशा डिस्प्ले पे रहेगा जब तक ऑलवेज ऑन पे सेट रहेगा। पर अगर मैं इसको स्कोप ऑन पे कर दूंगा ना, देखना मैं अभी स्कोप ऑन कर दूंगा तो स्कोप ऑन पे जैसे ही मैं इसको सेट कर दूंगा तब देखो मेरा ये फायर बटन इधर से हट गया। तो अभी कैसे आएगा, जैसे ही मैं स्कोप ऑन करूँगा ना, जैसे ही मैं स्कोप ऑन करूँगा तब भी ये लेफ्ट साइड वाला जो फायर बटन का ऑप्शन है, फायर बटन है, वो विजिबल होगा, वो आएगा, तब भी मैं इसको यूज़ कर पाऊँगा। आप समझ गए, स्कोप ऑन पे अगर मैं स्कोप ऑन करता हूँ तब भी ये यूज़ कर पाऊँगा इसको। पर अगर मैं इसको क्लोज़ कर दूंगा तो आप समझ गए होंगे, क्लोज़ कर दूंगा तो पूरा चला जाएगा, कुछ भी कर लो या नहीं आएगा डिस्प्ले पे, आप इसको यूज़ भी नहीं कर पाओगे। तो वही बेसिकली सबका ये ऑलवेज ऑन पे रहता है क्योंकि हमेशा ही लोग यूज़ करते हैं, और जो क्लो प्लेयर है वो तो भाई मस्ट यूज़ करते हैं, जैसे मैं करता हूँ। और वही बस स्कोप ऑन पे भी रख सकते हो या फिर क्लोज कर सकते हो या फिर ऑलवेज ऑन भी रख सकते हो। तो मैं प्रेफर करता हूँ कि ऑलवेज ऑन पे रखना, क्योंकि कब यूज़ में आ जाए कोई पता नहीं, और क्लो यूज़ करो तो फिर तो बात ही अलग है। तो इसके बाद हमें सेटिंग पे जो नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलता है वो है भाई ये फोकल, फोकल लेंथ एडजस्टमेंट। ये क्या है मैं दिखाता हूँ। जैसे होल टैप पे भी रख सकते हो या फिर होल्ड पे भी रख सकते हो, ये नया आया है। तो फोकल लेंथ एडजस्टमेंट बेसिकली जब हम फोर, जो सिक्स एक्स होता है उसको अगर हम थ्री इंटू करना चाहते हैं, थ्री एक्स करना चाहते हैं, वही वाला है, ठीक है। तो अगर आप टैप पे रखोगे तो नॉर्मली हम जैसे पहले करते थे, बस टैप करो ये ओपन हो जाएगा, इसके बाद एडजस्टमेंट कर लो, ठीक है। पर अगर आप इसको होल्ड पे रखोगे तो आप समझ गए होंगे, होल्ड मतलब उंगली दबा के रखना पड़ता है। तो आप फिर से अभी अगर होल्ड पे रख के अगर आप इसको एडजस्टमेंट करने जाओगे और टैप करोगे तो ये ओपन नहीं होगा, टैप करने से ये ओपन नहीं होगा, आपको इसको टैप करके होल्ड करना होगा। मैं दिखाता हूँ, जैसे टैप किया, होल्ड करो, इसके बाद इसको ड्रैग करो, स्लाइड करो, ऊपर जाओ, थ्री एक्स, थ्री एक्स बनाओ, सिक्स एक्स बनाओ, बस टैप करने से ओपन नहीं होगा। अगर आप इसको होल्ड पे रखोगे तो आपको होल्ड करके इसको छोटा बड़ा करना होगा, जो फोकल लेंथ एडजस्टमेंट है उसको। इसके बाद सेटिंग पे हमें नेक्स्ट जो ऑप्शन देखने को मिलता है वो पिक सेटिंग का ऑप्शन है, ठीक है। पिक सेटिंग का ये सेपरेट ऑप्शन मिलता है। तो पिक देखो इधर मैंने डिसेबल करके रखा है, ये डिसेबल रहता है डिफ़ॉल्ट, आपको इसको एनेबल करना होगा। और इसको एनेबल करने की मदद से आपको क्या होता है, ये जो दो दो ऑप्शन आप देख रहे हो पिक करने का, ये दोनों एनेबल हो जाएंगे। जैसे आप उसको एनेबल करोगे ये दोनों आपके डिस्प्ले में विजिबल हो जाएंगे। और ये डिफ़ॉल्ट में ये नहीं रहता, जब नया नया खेलना शुरू करते हो इसको एनेबल करना पड़ता है। इसके बाद जो इसका दूसरा ऑप्शन है वो है पीक एंड ओपन स्कोप, ये वाला। तो इससे क्या होगा, जैसे ही आप, मैं दिखाता हूँ, जैसे ही इसको आप एनेबल कर दोगे तो इसके बाद जैसे ही आप पिक पे टैप करोगे ना तो ये आप पिक के साथ साथ आपका स्कोप भी ऑन हो जाएगा। देख, देखो मैं जैसे ही पिक पे टैप कर रहा हूँ, पिक के साथ साथ पिक तो हो ही रहा है, पिक के साथ साथ स्कोप भी ओपन हो रहा है, तो इसको भी एनेबल कर लेना। और साथ ही में देखो कैमरा रोटेशन वाइल लीनिंग, ये वाला ऑप्शन भी है, कैमरा रोटेशन वाइल लीनिंग ये वाला। तो इस पर भी मैं बताता हूँ क्या, जैसे मैंने स्कोप का बताया था, डी एस रोटेशन एक बताया था थोड़ी देर पहले, तो इससे क्या होगा, पिक पे टैप करके होल्ड करके आप एम ट्रांसफर कर पाओगे। जैसे मैंने पहले बोला था, देखो पिक के टैप, पिक, पिक वाले बटन पे ऑप्शन पे टैप करोगे, होल्ड करोगे, इसके बाद ड्रैग करके आप इसका भी एम ट्रांसफर कर पाओगे ईजिली। बस आपको होल्ड करना है, टैप करना है, होल्ड करना है और ड्रैग करना है। और इसके बाद जो आ, इसको अगर मैं बंद कर दूंगा तो अगर मैं बंद कर दूंगा तो देखो पिक कर, मैं पिक पे, पिक के बटन पे टैप करके होल्ड करके ड्रैग कर रहा हूँ, नहीं हो रहा है। तो इसको एनेबल करके रखोगे तभी ये काम करेगा कि आप पिक के जो ऑप्शन है, बटन है, उस पर आप टैप करोगे, होल्ड करके ड्रैग करोगे तो आपका उससे ही आप एम ट्रांसफ़र कर पाओगे अपना। तो इसका एनेबल ही रखना, एनेबल करने से अच्छा होता है। इसके बाद आता है लीन मोड। तो लीन मोड पे भी आप देख सकते हो, जैसे स्कोप मोड था, tap hold and mix, lean lean mode पे भी सेम है। अगर आप इसको टैप पे रखोगे तो जैसे वन टैप पे ये पिक ओपन होगा और एक टैप पे पिक बंद हो जाएगा, ठीक है। और अगर मैं इसको होल्ड पे रखता हूँ तो जब तक मैं टैप के बटन पे टैप करके होल्ड करूँगा तब तक मेरा पिक ओपन रहेगा। और जैसे मैं उंगली हटा लूँगा, मैं दिखाता हूँ, जैसे मैं टैप करके होल्ड कर रहा हूँ ना, देखो टैप पे नहीं हो रहा, अभी टैप करके मेरे को होल्ड करना होगा। देखो मैंने जैसे टैप करके होल्ड किया तब तब भी मेरा स्कोप ऑन हो रहा है और पिक भी हो रहा है। और जब तक मैं इसको होल्ड करके रखूँगा तब तक मेरा पिक ओपन रहेगा और स्कोप भी ऑन रहेगा। और जैसे मैं इसको छोड़ दूंगा, होल्ड से हटा लूँगा, उंगली उठा मतलब उठा लूँगा डिस्प्ले से हटा दूंगा, तब भी ये बंद हो जाएगा। और इसको मिक्स पे भी रख सकते हो। मिक्स्ड वाला भी फंडा मैंने बता दिया है कि टैप एंड होल्ड जो दो ऑप्शन है दोनों का मिक्सचर होता है। आप टैप से भी हो जाएगा और होल्ड से भी हो जाएगा। अगर आप इस वाले सेटिंग पे सेट करके रखते हो तो आपका टैप से भी ओपन हो जाएगा और, और एक टैप से बंद भी हो जाएगा। और टैप करके होल्ड करोगे फिर भी आपका काम हो जाएगा। तो I hope आप समझ गए होंगे। तो इसके बाद सेटिंग के अंदर हमें और एक ऑप्शन देखने को मिलता है एम सेटिंग्स के अंदर। ये एम सेटिंग्स के अंदर इधर हमें और एक ऑप्शन देखने को मिलता है। फर्स्ट वाला ऑप्शन है एम फीचर्स, आप देख सकते हो। तो इसको आप एनेबल भी कर सकते हो, डिसेबल भी कर सकते हो। इसको एनेबल करने के बाद आपको क्या देखने को मिलता है उसका डेमोन्स्ट्रेशन मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले पे। जैसे आप इसको एनेबल करोगे आपको और एक बटन देखने को मिलेगा आपके लेआउट में, तो ये वाला बटन है, ये है एम फीचर का बटन। तो इससे क्या होता है, इससे थोड़ा सा मदद मिल जाता है अगर आप क्लोज रेंज पे फाइट कर रहे हो तो ये थोड़ा सा मदद करता है एमिंग पे, तो इससे आपको एमिंग पे थोड़ा सा मदद मिलता है। तो बेसिकली ये वाला ऑप्शन एम एम सेटिंग्स पे ये वाला एम फीचर्स, तो अगर आप इसको डिसेबल कर दोगे तो ये हट जाएगा, इसका जो ऑप्शन था बटन था वो हट जाएगा। और फिर से अगर मैं इसको एनेबल कर दूंगा तो ये आ जाएगा। मैं दिखा देता हूँ, देखो ये आ गया, ठीक है। तो बस इतना ही, इस इसका मदद से आप ये एम फीचर वाला ऑप्शन ऑन ऑफ कर सकते हो। तो इसके बाद और इस पर और एक ऑप्शन देखने को मिलता है जो है एम कैमरा रोटेशन फीचर। तो ये बेसिकली मैंने जैसे बोला था कि आपको टैप करना होता है, होल्ड करना होता है, इसके बाद ड्रैग करने से आप एम ट्रांसफ़र कर पाओगे। सेम इस पर ही, इस पर भी सेम है। इसका जो बटन है, इसका इस, आ, इसका जो बटन है इस पर टैप करके होल्ड करके अगर आप ऐसे उंगली से ड्रैग करोगे, इधर उधर स्लाइड करोगे उंगली को, तो आपका जो ये एम है ना इसको आप ट्रांसफ़र कर पाओगे इसके मदद से ही। आपको आ, फिर से उंगली से एम ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत नहीं होगा, बस इसको टैप करके होल्ड करके ड्रैग करो, आपका एम ट्रांसफ़र ईजिली हो जाएगा। और अगर मैं इसको बंद कर दूंगा, जैसे कि ये वाला ये अनेबल था ना, अभी मैं अगर इसको बंद कर दूंगा तो ये नहीं होगा। जैसे मैं टैप करूँगा, होल्ड करूँगा, ड्रैग करूँगा तो मेरा एम ट्रांसफ़र नहीं होगा। बस इतना ही। इसको एनेबल करके रखोगे तो इसका जो रोटेशन है, कैमरा का रोटेशन, वो ऑन हो जाएगा। आप टैप करके होल्ड करके अगर उंगली स्लाइड करोगे उंगलियाँ तो आपका एम ट्रांसफ़र हो जाएगा इजीली।
तो इसको मैं एनेबल कर देता हूँ। अभी फिर से मैं एक बार दिखाता हूँ। जैसे देखो मैंने टैप किया, होल्ड किया और इसके बाद स्लाइड कर रहा हूँ तो इसका कैमरा रोटेशन या फिर एम ट्रांसफ़र हो रहा है। तो इसके बाद इसमें ही इसका ही तीसरा एक ऑप्शन हमें देखने को मिलता है जो है एम का। तो ये क्या है, टैप होल्ड एंड मिक्स्ड, वो सेम प्रोसीजर जो पहले मैंने बोला था, सेम फंडा इसमें भी है। अगर आप टैप पे रखोगे तो सिंगल टैप पे ये ओपन हो जाएगा और और एक सिंगल टैप पे ये बंद हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप इसको होल्ड पे रखोगे, मैं होल्ड कर देता हूँ अभी, अगर आप इस पर होल्ड पे रखोगे तो जब तक आप टैप करके होल्ड करोगे तब तक ये ओपन रहेगा, ऑन रहेगा, और जैसे ही आप उंगली उठा लोगे तो ये बंद हो जाएगा। जैसे कि मैं आप देख सकते हो मैंने टैप करके होल्ड करके जब तक मैंने रखा तब तक ये रहा इस मोड पे, और जैसे मैं होल्ड से मतलब उंगली हटा दूंगा डिस्प्ले से, वैसे ये बंद हो जाएगा। तो सेम ही आप इसको मिक्स पे भी रख सकते हो। मिक्स पे क्या होगा आपको पता ही है, टैप एंड होल्ड दोनों का मिक्सचर है। आप टैप से भी अगर मिक्स पे रखोगे तो टैप से भी होगा और होल्ड से भी होगा, दोनों से आप यूज़ कर पाओगे ईजिली। तो इसके बाद सेटिंग के अंदर हमें और एक ऑप्शन देखने को मिलता है जो है जायरोस्कोप का सेटिंग, ठीक है। तो अगर अगर आपको पता नहीं है what is gyroscope then you should check out my video, one of my video, मैं उसका लिंक आई बटन पर डाल दूंगा, ठीक है, चेक कर लेना तो आपको पता चल जाएगा। तो जायरोस्कोप पे हमें तीन ऑप्शन देखने को मिलता है, क्लोज, स्कोप ऑन और ऑलवेज ऑन। क्लोज मतलब पूरा बंद हो जाएगा, जैसे ये देखो पूरा बंद हो गया और हिल भी नहीं रहा है डिवाइस हिलाने से भी। और स्कोप ऑन पे रखोगे तो मैं दिखाता हूँ, स्कोप ऑन पे रखोगे तो आपका जायरोस्कोप तब भी काम करेगा, जैसे मैंने स्कोप ऑन पे रखा है, अगर स्कोप ऑन पे रखोगे तो आपका जायरोस्कोप तब भी काम करेगा जब तक आप स्कोप ऑन करके रखोगे। जैसे ही आप स्कोप ऑन करोगे आपका जायरोस्कोप एक्टिवेट हो जाएगा, और जैसे ही स्कोप बंद हो जाएगा आपका जायरोस्कोप डीएक्टिवेट ऑटोमेटिकली हो जाएगा। जैसे मैं स्कोप ऑन करके देखो मैं डिवाइस हिला रहा हूँ, मैं उंगली से कुछ एम ट्रांसफर नहीं कर रहा, डिवाइस बस हिला रहा हूँ, हो रहा है जायरोस्कोप काम कर रहा है। और इसके बाद ऑलवेज ऑन पे भी रख सकते हो, अगर ऑलवेज ऑन पे रखोगे तो स्कोप ऑन करने की जरूरत भी नहीं है, स्कोप ऑन पे तो काम करेगा ही। और वैसे ही अगर आप स्कोप ऑन भी नहीं किए होंगे, ऐसे ही टी पी पी आप भाग रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो आपका जायरोस्कोप तब भी काम करेगा, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे। और इसके बाद और एक ऑप्शन हमें जायरोस्कोप पे देखने को मिलता है जो है जायरोस्कोप रिवर्स, ठीक है। तो इसका फंडा क्या है मैं आपको इजीली समझा देता हूँ। इसको एनेबल अभी मैंने नहीं किया है, अभी एनेबल भी कर सकते हो, डिसेबल भी कर सकते हो। तो मैं पहले डिसेबल करके दिखा देता हूँ। डिसेबल अगर आप करके रखोगे तो नॉर्मल जायरोस्कोप हम जैसे यूज़ करते हैं, जैसे हम ऊपर की तरफ डिस्प्ले मतलब ऊपर की तरफ हमारा डिवाइस ले जाएंगे तो ऊपर जाएगा एम, नीचे की तरफ डिवाइस ले जाएंगे तो नीचे जाएगा एम, ऊपर ले जाएंगे तो ऊपर जाएगा, नीचे ले जाएंगे तो नीचे जाएगा। पर अगर हम इसको जायरोस्कोप रिवर्स को अगर आप हम एनेबल कर देंगे तो पूरा अपोजिट हो जाएगा। डिवाइस ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो एम नीचे जाएगा, जैसे देख सकते हो एम नीचे जा रहा है। डिवाइस नीचे की तरफ ले जाएंगे तो एम ऊपर जाएगा। तो I hope आप समझ गए, रिवर्स मतलब पूरा अपोजिट हो जाता है नॉर्मल का। इसके बाद जायरोस्कोप सेटिंग के बाद हमें जायरोस्कोप के नीचे और एक सेटिंग देखने को मिलता है जो है पर्सपेक्टिव का, ठीक है। तो मैं दिखाता हूँ पर्सपेक्टिव का है, ये रहा। तो इसके पर्सपेक्टिव ये वाला सेटिंग देख सकते हो। इसके ऊपर सबसे पहला वाला ऑप्शन हमें देखने को मिलता है एफ पी वी स्वैप वाला, ठीक है। तो अगर आप इसको एनेबल करके रखोगे तो क्या होता है मैं दिखाता हूँ। अगर आप इसको एनेबल करके रखोगे तो आपका जो F P B to T P B switch वाला बटन होता है ना, वो आपके डिस्प्ले पे अवेलेबल रहेगा, उसको आप यूज़ कर पाओगे, ठीक है। पर अगर मैं इसको डिसेबल कर देता हूँ तो ये वाला जो स्विच है वो गायब हो जाएगा, उसको आप यूज़ नहीं कर पाओगे। जैसे आप देख सकते हो मेरे डिस्प्ले से गायब हो गए हैं। तो बस एफ पी बी स्वैप वाला बटन इसलिए दिया गया है, इसको अगर आप एनेबल रखोगे तो F P B to T P B आप स्विच कर पाओगे, और अगर आप इसको डिसेबल कर दोगे तो F P B to T P B आप स्विच नहीं कर पाओगे। जैसे आप देख सकते हो मैंने इसको एनेबल किया तो ये फिर से आ गया।
तो इसका बस फंडा इतना ही है, F P P to T P P switch वाला ऑन करना है कि ऑफ करना है, इतना एफ पी पी स्विच वाला ऑप्शन। तो इसके बाद इस पर और एक चीज़ हमें ऑप्शन हमें देखने को मिलता है जो एफ पी पी डायनामिक होल्डिंग। तो इससे क्या होता है, आ, मान लो कि आप एफ पी पी मोड पे हो, ठीक है, तो एफ पी पी मोड पे हमारा बंदा जो है ना, मैं इसको डिसेबल करके पहले दिखा देता हूँ। जैसे मैंने डिसेबल किया तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, अभी डिसेबल करके रखा है मैंने, एफ पी पी पे स्विच किया तो मेरा जो बंदा है उसने गन देखो कितना ऊपर पकड़ा हुआ है, ठीक है, कितना ऊपर पकड़ा हुआ है, इसको आप नोटिस करो कि कितना ऊपर गन को पकड़ा हुआ है। और अगर मैं इसको फिर से जाके इसको एनेबल कर दूंगा, डायनामिक होल्डिंग को अगर मैं एनेबल कर दूंगा तो देखना गन थोड़ा सा नीचे ले जाएगा ये बंदा। देखो गन थोड़ा सा हाथ से थोड़ा नीचे ले जाता है, जिससे आपको ज़्यादा व्यू देखने को मिलता है, ठीक है। तो वही आ, आप इसको एनेबल करके रखना है। और जैसे मैंने फिर से इसको डिसेबल कर दिया, देखो गन ऊपर आ गया और फिर से इसने ऊपर गन को उठा दिया, थोड़ा सा थोड़ा सा माइनरली थोड़ा सा ऊपर ले जाता है। और अगर आप इसको एनेबल करोगे तो थोड़ा नीचे गन ले जाता है। तो इससे इसको एनेबल करके रखोगे तो आपका व्यू ज़्यादा देखने को मिलेगा, डिस्प्ले ज़्यादा कवर नहीं करेगा, आपका जो बंदा है वो गन से ज़्यादा कवर नहीं करेगा। तो इसके बाद इसका तो आपने समझ गया, डायनामिक होल्डिंग आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों है। इसके बाद इसका जो नेक्स्ट वाला ऑप्शन होता है वो first person perspective camera view वाला ऑप्शन देख सकते हो। इसको आप कम भी कर सकते हो या फिर ज़्यादा भी कर सकते हो। तो कम ज़्यादा करने से मैं क्या होता है मैं अभी आपको दिखा दूंगा डेमोन्स्ट्रेशन करके, आप इजीली समझ जाओगे। जैसे अभी ये डिफॉल्ट बाय डिफॉल्ट 90 पे रहता है, तो आप ये सामने वाला जो घर है ना उसको आप फॉलो करना, ये जो घर है इस पर आप थोड़ा सा ध्यान लगाना, मैं कम ज़्यादा करूँगा तो आपको समझ में आ जाएगा मैं जो बोलूँगा, ठीक है। इस पर बस आपको ध्यान लगाना है। तो मैं अगर इसको अभी कम कर देता हूँ, ठीक है, तो मैंने अभी इसको 90 है ना, तो मैं इसको पूरा जितना कम होता है उतना मैं कर देता हूँ। तो करने के बाद अभी आप घर को देखना, उस घर को ये हो जा कम हो गया पूरा। तो देखो ये वाला जो घर है अभी थोड़ा सा क्लोज में आ गया है ना, थोड़ा क्लोज हो गया, जूम हो गया थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है कि बंदे ने थोड़ा ज़्यादा जूम कर लिया डिस्प्ले को, जिसके लिए घर पास में आ गया है। तो अगर मैं इसको फिर से फुल कर देता हूँ तो देखना जूम आउट हो गया। अभी देखो घर कितना दूर लग रहा है, कितना दूर चला गया घर। बस इसका फंडा इतना ही है, अगर आप इसको घटाओगे तो जूम इन होगा, जूम होगा, और अगर आप इसको ज़्यादा करोगे तो ये जूम आउट होगा। आई होप आप समझ गए होंगे। ज़्यादा करोगे तो दूर जाएगा, जो आपका जो भी है, जो भी ऑब्जेक्ट है वो दूर जाएगा, और अगर आप इसको कम करोगे तो वो पास में आएगा। जैसे मैंने कम किया तो पास में आ गया था, अभी मैंने जैसे ही ज़्यादा किया तो ये दूर चला गया। तो बस इतना ही, इसका आप समझ सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट ये 90 पे सेट रहता है, आप भी 90 पे रख सकते हो या फिर आपके जो आपको लगे अच्छा लगे वो आप कर सकते हो। तो इसके बाद नीचे इसका और एक ऑप्शन जो है third person perspective camera view, same ही है, वो एफ के लिए था और ये टी के लिए है। एफ में मैंने जैसे दिखाया ना, टी पे भी सेम ऐसा ही होगा, बस वो एफ मोड था और ये टी मोड के लिए। तो आई होप आप समझ गए होंगे। तो नेक्स्ट वाले पार्ट टू पे हम और भी थोड़ा डिस्कस कर लेंगे। बाय।